आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Meeees A-B Producer Def और A-B is meet मीट करती है F के और यह ठीक है जो L-E-C-L D Korea मीट करती है And BC L and BC L met करती है Proof करना है A-F is Twice of DC जो A-F है हमारा A-F is Twice of DC is proof on and D-F proof on a-Name D-F is Twice of D-L यह दो दो चीरे proof on a-Name तो देखो पहला पहला स्टार्ट करते है बार पास पहने चैसिंग और हो को देखो कि ऑगर दो कि Be इतना हम बोल सकते हैं कि अगर यह पूरी साड़िक के पैलर है और यह मिड़ पैलर हो जागा तो यह हाफ से हमारा तो ED पैलर हो जागा BL के साथ हमारा ठीक है and हमको question given था कि हमें D से line जो draw करिया वह पैलर है EB के align through DB, parallel to EB बोला गया हमसे तो ऐसम बोल सकते हैं कि जो EB है वो DL के पैलर है and EB is पैलर विद डील, EB is पैलर विद डील, यह हम और कोश्म में किया है यह चीज़ हम ने यह उन्हां से प्रोडूस किया है AD पैलर 20 जा हम ने यह निकाल ला है कि ED पैलर बल होगा और EB के पैलर है, तो ED-BL के पैलर है और EB के पैलर है that implies जाहसे मैं बोस खोते हैं कि मेरा ABLD is a parallelogram यह ABLD पैलर क्या होगा है, पैलर पैलर लोगरा होगा है ठीक है तो अगर यह parallelogram है, therefore BL is equal to ED जाहसे मैं क्या बोलटा हूँ कि BL equals to ED होगा मेरा अगर यह parallelogram है, तो parallelogram की opposite side आपस में करो होती है, तो BL equals to ED होगा है और ED के किसके इक बोल है, ED equals to AB के half of AD के जो कि E midpoint था पना AD का, तो ED equals to half of AD के और AD equals to BC के, जो कि AD और BC के opposite side of parallelogram है तो यह बढ़ाएगा half of BC के और half of BC के मेरा ऐसे, वो है अपना CL which is equal to CL, ठीक है, half of BC होगा मेरा CL, ठीक है तो basically हांसे क्या होगा है, कि जो BL है मेरा, वो CL के को ला गया, that implies BL equals to CL, BL equals to CL होगा मेरा हांसे, आप देखो, नाओ, N TRIANGLE, D C L, N TRIANGLE, F B L, जो DCL यह अला टांगल और F B L यह अला टांगल, यह दो तो टांगल मेन कंसले रवी है, यह अपर सबसे वेल पोई लिखेंगा, BL equals to CL, यह तो हमना लिखते है, PROVED ABOV, ठीक है, NEXT यह मैं ऐसे लिख सकते हैं, एंगल D L C, D L C equals to angle F L B, यह यह देख सकते हैं, vertically opposite angle, ठीक है, यह वाला अंगल और यह अला अंगल के आदेखेंगे, vertically opposite angle मेरे आदे, NEXT लिख सकते हैं, angle C D L, angle C D L, is equal to angle B F L, angle B F L, ठीक है, C D L, यह निकों से अंगल, D L angle, C D L and B F L, चुकि यह तोनों क्या हैं मेरे आपस में alternate angles हैं मेरे, यह alternate interior angle ठीक है, यह तोनों क्या हैं मेरे, alternate interior angles हैं, तो यहांसे मैं बोल सकते हैं कि therefore, triangle D C L, is congruent to triangle F B L, यह क्या होगे मेरे, दुनों triangle क्यों रहन होगे, आगर दुनों triangle क्यों रहन होगे, तो यहांसे बोल सकते हैं, तो यहांसे बोल सकते हैं, D C is equals to B F and D L is equals to F L by C P C T, C P C T से मैं बोल रहा हूँ कि जो D C यह वो B F के एकोल है, और D L is equals to F L के मेरे रहा है, ठीक है, D C equals to B F and D L equals to F L, अब देखो, हम यह आप लिख सकते हैं कि now, जो B F है, वो किस के कोल है, D C के, जैसे कि आपने आप लिखा है भी, B F D C equal है, और यह D C equal है, A B के, जो D C है वो A B के कोल है, उपोज़ट सेटों पहल होगे, क्योंकि मैंने आपर बोल देए, B F and A B equal होगे, यह हमने लिख रहा, B F and A B equal होगे, यह हमने लिख रहा, B midpoint होगे अपना A F का, तो जो twice of मेरे ऐसे बोल सकते हैं, twice of A B है, A B का twice करेंगे, वो पूरा किस के को लाएगा मेरे ऐसे, इसको मैं लिख सकता हूँ, क्योंकि DC equals A B है ना, देखो इसको यहां से मैं लिख रहा हूँ, अगर twice of A B is equals twice of DC, ठीक है, twice of AB equals twice of DC लिख रहा हूँ, और twice of AB का मतलब क्या होगे अपना, twice of AB का मतलब AF, क्योंकि AB और AB आपसे में कहल है, तो यह होगे AF, TH, that's implies AF equals to twice of DC, तो फर्श पार्ट तो प्रूफ होगे अपना, ही AF equals to twice of DC, अप प्रूफ होँ ना, DF equals to twice of DL, यह प्रूफ होँ इसके लिए मां आपसे देखता हूँ, हमने यह लिख था हूँ, हमने यह लिख था है, DL equals to F L, C PCT से, तो इसको consider करते हैं, DL is a goshu FL, that implies DF is a goshu twice of DL, अगर DL और FL आपस में इकोल है, तो जो मेरा DF होड़ाएगा, वो twice of DL होड़ाएगा, क्योंकि हमने पुरूफ हरती हैं, कि यह तो आपस में इकोल है, L is commitment है, तो DL, DF जो होड़ाएगा अपना, यहांसे DF पूरा और twice of DL होड़ाएगा, ओके, thank you friends.